सिर्फ तीन सीटी लगाएँ और बनाएँ एकदम टेस्टी डिनर, जो खाने में भी टेस्टी हो और सेहत के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद हो, जो आपको वेट लॉस में भी मदद करे और शरीर को भी हष्ट पुष्ट बनाए, जो ग्लूटेन फ्री हो और आपको बीमारियों से लड़ने की ताकत भी दे। तो चलिए बनाते हैं आज का हेल्दी डिनर। अक्सर हमने सुना है कि रात का खाना हल्का रखना चाहिए, जो पोषक तत्वों से भरपूर हो, उच्च फाइबर वाला हो और कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाला हो। और ये सभी गुण आज की रेसिपी में मौजूद है। जो लोग मोटापा कम करना चाहते हैं, जो मधुमेह से पीड़ित है और जिनका लीवर फैटी है, उनके लिए भी ये आज का नाश्ता बहुत ही हेल्दी होगा। तो इसे बनाने के लिए हमने एक प्याज लिया है, रफली इसे काट लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, उसे भी हमने काट लिया है। आप चाहे तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं। इसके बाद हम शिमला मिर्च लेंगे, तो छोटी हो तो एक शिमला मिर्च और बहुत बड़ी शिमला मिर्च हो तो आधी शिमला मिर्च ले लेंगे। एक हरी मिर्च ले लेनी है और एक गाजर लेंगे। सभी को हमें रफली काट लेना है। इसके अलावा भी आप अपनी पसंद की सब्जियां ऐड कर सकते हैं या स्किप कर सकते हैं। सब्जियां ऐड करने से इस रेसिपी की गुणवत्ता और भी बढ़ जाएगी। इसके बाद हम लेंगे मटर। एक छोटा बाउल हम मटर ले लेंगे। अब हम कुकर लेंगे। आप इस रेसिपी को कढ़ाई या फिर ओपन बर्तन में भी बना सकते हैं। एक छोटा चम्मच घी डालकर हम इसमें हींग और जीरा डालेंगे। थोड़ा सा टुकड़ा दालचीनी का डालकर कटे हुए प्याज और अदरक डाल देंगे। मीडियम आंच पर हम इन्हें भुनने देंगे। जब प्याज हमारा भुन जाएगा तब हम इसमें कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और उसके बाद कटी हुई शिमला मिर्च डालकर कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। इससे शिमला मिर्च का जो कच्चापन होता है वो दूर हो जाता है और जो इसकी मिठास होती है वो कम हो जाती है। तो जो लोग शिमला मिर्च नहीं भी खाते हैं ना, उनको भी पता नहीं लगेगा कि इसमें शिमला मिर्च का यूज़ किया गया है। बस इसके बाद हमें जो बची हुई सब्जियां हैं वो भी सभी डाल देनी है, गाजर, मटर और टमाटर। आप अगर और सब्जियां भी इसमें ऐड करना चाहते हैं तो यहीं पे आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि बीन्स, ब्रोकली या गोभी। इसके बाद हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे। तो एक छोटा चम्मच मैंने नमक डाल दिया है। अब हम इसमें बेसिक से कुछ मसाले डालेंगे। तो वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, वन थर्ड चम्मच या स्वादानुसार लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, सभी को मिक्स कर देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे ये कुटा हुआ बाजरा। तो आप चाहे तो बाजरे को खलबत्ते में कूट सकते हैं या फिर आप उसे मिक्सी में कुछ सेकंड के लिए घुमा कर ले सकते हैं। इससे उसके ऊपर का जो छिलका होता है वो हट जाएगा। बस हमें उसका छिलका हटाना है, बारीक उसे पीसना नहीं है, बिल्कुल मोटा मोटा रखना है उसको। इसे हम इन सब्जियों के साथ कुछ देर भून लेंगे। इस तरह से जब हम इसे भून कर बनाते हैं ना, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो लगभग एक मिनट बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। आप अगर कढ़ाई में या खुले बर्तन में बनाते हैं तो इसमें गर्म पानी भी डाल सकते हैं उबला हुआ, और इस तरह से कुकर में बना रहे हैं तो ठंडा पानी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर जिस कटोरी से हमने बाजरा लिया है उसी कटोरी से नाप कर तीन कटोरी पानी डालेंगे। अगर हमें इसे पुलाव की तरह बनाना है, अगर इसको थोड़ा सा डाइल्यूट रखना है तो आधी कटोरी पानी और डाल देंगे और इसे ढककर तीन सीटी आने देंगे। तो एक सीटी फुल फ्लेम पे, बाकी दो सीटी मीडियम फ्लेम पे आने देंगे और फिर अपने आप इसकी स्टीम निकलने देंगे। तो बाजरा हमारा बहुत ही अच्छे से पक जाएगा। जब तक कुकर में सीटी लगती है तब तक हम तैयारी कर लेते हैं आगे की। तो यहाँ मैंने लिए हैं कुछ अनार के दाने और थोड़ा सा ताज़ा हरा धनिया। तीन सीटी लगने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। जब इसकी स्टीम अपने आप निकल जाएगी तब हम इसमें हरा धनिया डालेंगे और ये अनार के दाने डाल देंगे। जो लोग मोटापा कम करना चाहते हैं उन्हें डिनर में गेहूं और चावल को छोड़कर बाजरा खाना चाहिए, ये उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। अब हम इसे थोड़े से माखन, अनार के दाने और हरे धनिए से डेकोरेट कर लेंगे। तो आप भी बनाइए ये सुपर हेल्दी और टेस्टी रेसिपी और एंजॉय कीजिए अपने डिनर में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर आपके लिए लेकर आती हूँ ऐसे ही नए नए कुकिंग के रेसिपीज। बड़े तो क्या बच्चे भी इसे चाट चाट कर खाने वाले हैं।